Hello everyone, welcome back to Poonam's Mini World और मैं हूँ Poonam आज आप सोच रहे होंगे कि Poonam सबजी काटना भूल गई है, बिना काटे ही बना रही है तो मैं भूली नहीं हूँ, मैंने बिना काटे ही सबजी को बनाया है, बहुत अच्छी बनती है ऐसे में यह चौलाई है, दो बंच मेंने चौलाई लिये हैं, तो इसे साफ कर लिया है, धोलिया है सौफ्ट सौफ्ट डंडियां भी ले ली है, हाड जो डंडियां थी वो फेक दी है और अच्छी तरसी से धो लिया है अब कड़ाई में डाल देते हैं तेल तेल थोड़ा से ज़्यादा लगता है हरी सबजियों में ये है जक्या, हमारे उत्रा खंड में इसे जक्या बोलते हैं काले रंग का होता है, छोटे छोटे दाने होते हैं इसकी हरी सबजियों में इससे तड़का लगाया जाता है बहुत टेस्टी बनती है इससे सबजिया खुश्बू बहुत अच्छी आती है इसकी साथ में डाल देते हैं जीरा भी और लहसुन भी डाल देते हैं लंबा-लंबा काटा है, पतला-पतला और लंबा-लंबा काटा है लहसुन, और भूल लेते हैं थोड़ा सा लहसुन को, कलर चेंज हो गया है लहसुन का भी, अब इसमें डाल देते हैं चॉलाही के पत्ते, हाई फ्लेम पर पकने देते हैं इसे पांच मिनट, पांच मिनट के बाद एकदम सॉफ्ट हो गया है, कम हो गया है, पहले मैं काटके बनाया करती थी, लेकिन हमारे पडोस में एक आंटी रहा करती थी, वो उडिसा की थी, वो ऐसे बनाती थी बिना कटे वे, और मुझे देती मैं इसमें यूज नहीं करती हूँ, कुछ लोग भुनीवी लाल मिर्च का यूज भी करते हैं, लेकिन हमारे याँ कोई लाल मिर्च नहीं खाता है, तो नहीं डाला है, बस पांच मिनट और पकने देते हैं इसे, एकदम सॉफ्ट हो जाएगी बहुत जल्दी ही, बिना ढख पकन के ही पकाया है इसे, लिड नहीं लगाया है, तो ये पक गई एकदम लच्छेदार बनती है, बिना कटे है, बहुत अच्छी बनती है, ये बनके एकदम रेडि है, दस मिनट से ज्यादा नहीं लगे हैं इसे पकने में, बॉल में निकाल लेते हैं, रोटी के साथ खा सक सकते हैं या फिर हम जब दाल जावल बनाते हैं तो साइड डिश के रूप में भी इसे परोज सकते हैं काफी अच्छी बनती है कभी ट्राइजरूर कीजिएगा बिना कटे वे अगर काटकर बनाते हैं तो बिना कटे वे कभी ट्राइजरूर कीजिएगा तो वीडियो पसंद आया तो लाइक जुरूर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई